फूली फूली मसाला पूड़ी आज हम बनाएँगे बहुत आसान तरीके से। ये पूड़ियाँ खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं, ज़रूर ट्राई करें। आप इन्हें सफ़र में भी ले जा सकते हैं और आप इन्हें बिना किसी सब्ज़ी के भी खा सकते हैं, ये इतनी टेस्टी बनेगी। तो बिल्कुल भी मिस ना करें इस रेसिपी को, ज़रूर ट्राई करें। पूड़ियाँ बनाने के लिए हमें यहाँ पे लेना है एक cup जितना गेहूँ का आटा। एक cup हमने आटा लिया है, इसी के साथ हम ले लेते हैं आधा cup जितना besan. Besan डालने से पूड़ी में बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। साथ ही में डाल देते हैं आधा cup जितनी सूजी। ये बारीक वाली सूजी है। सूजी डालने से भी बहुत अच्छा क्रंच और टेस्ट आता है। काफ़ी कुरकुरी भी हमारी पूड़ियाँ बनेंगी। इसी के साथ इसमें ajwain डालेंगे इसमें। ajwain को आप थोड़ा सा मसल के डालें। इससे क्या होता है, ajwain की जो खुशबू है वो निकल के आती है। तो हल्का सा इस तरह से मसल लें ajwain को, फिर डालें इसमें। ये मसाला पूड़ी बन रही है तो हम इसमें और चीज़ें भी डालेंगे। हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स डालने से पूड़ी अच्छी बनती है, यानी इसमें तीखापन आ जाएगा थोड़ा सा, तो खाने में अच्छी लगती है। फिर आपको डाल देना है इसमें Kasuri methi. Kasuri methi से भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा। इसी के साथ इसमें थोड़ी सी हल्दी डाल देते हैं। हल्दी डालने से पूड़ी का कलर अच्छा आएगा। साथ ही में थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर भी डाल देते हैं इसमें। बहुत ज़्यादा आपको नहीं डालना है क्वांटिटी में, थोड़ा थोड़ा डाल दें। फिर आपको hing डाल देनी है। इसी के साथ आप इसमें हरा धनिया भी डाल सकते हैं लास्ट में। फिर आपको नमक डाल देना है। तो थोड़ा सा आपको नमक डालना है। अगर आप थोड़ा ढंग से नमक डालेंगे तो आप इसे रूखा भी खा सकते हैं। अच्छे से सारी चीज़ों को आपको मिक्स कर देना है। जब तक ये अच्छे से मिक्स नहीं हो जाए मिला लें। इसके बाद आपको पानी डालना है और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका एक डो तैयार करना है। पूड़ी का आटा हाँ थोड़ा सा सख्त होना चाहिए, तो इस बात का ध्यान रखें। तो बस थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते रहें और एक डो तैयार कर लें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डो हमारा रेडी हो गया है। इसके बाद हम क्या करते हैं, थोड़ा सा ऑयल ले लेते हैं ताकि ये जो डो है वो चिकना हो जाए और फिर हम इसे मसल लेंगे। तो थोड़ा सा इसमें तेल डाल देते हैं। तेल डालने के बाद एक दो मिनट के लिए हम मसल लेते हैं इसे ताकि ये चिकना हो जाए। इसके बाद जो हमारा डो है वो रेस्ट के लिए तैयार हो जाएगा। इसमें हमने सूजी का इस्तेमाल किया है ना, तो इसे हम थोड़ा सा रेस्ट देंगे, लेकिन उससे पहले हम क्या करते हैं, इसके पोर्शन निकाल लेते हैं। तो थोड़ा सा जो है मैं पोर्शन निकाल के रख रही हूँ, आप चाहे तो पहले रेस्ट के लिए रख सकते हैं और बाद में पोर्शन निकाल लें। तो यहाँ पे मैंने बराबर से हिस्से कर दिए हैं। इसके बाद हम इसे पाँच मिनट के लिए कवर करेंगे।
और पाँच मिनट बाद इसकी पूड़ियाँ बनाएँगे। तो पाँच मिनट हो गए हैं, अब हम इसकी पूड़ियाँ बनाना शुरू करते हैं। तो बस हाथों में एक लोई लेंगे और हाथों में इसे घुमा लेंगे, फिर इसकी पूड़ियाँ तैयार कर लेते हैं। बहुत ही सिंपल है, आप थोड़ा सा तेल लगा लें ताकि जो पूड़ी है वो बेलन पे या चकले पे चिपके नहीं। इसके बाद आप इसे बेल लें। हमने इसमें सूजी और बेसन का इस्तेमाल भी किया है ना, तो इसके किनारे थोड़े से अनइवन आ सकते हैं। तो आप चाहें तो पूड़ी को डायरेक्टली फ्राई कर सकते हैं या फिर इसे कटोरी की मदद से काट सकते हैं। इससे क्या होगा, पूड़ी आपकी एकदम गोल रहेगी, फूलेगी भी अच्छे से, प्लस हर पूड़ी एक साइज़ की ही बनेगी। तो यहाँ पे आप देखिए, मैंने इस तरह से इसे कटोरी से काट लिया है। पूड़ी दिखने में और अच्छी लग रही है, आप देखिए। अब इस तरह से आपको सारी पूड़ियों को बना लेना है। ये देखिए कितनी सारी पूड़ियाँ बन गई हैं एक cup आटे से। तो पूड़ियाँ हमारी सारी तैयार हो गई है, अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तेल एकदम गर्म होना चाहिए पूड़ी डालते समय, तभी आपकी पूड़ी एकदम फूलेगी और अच्छी बनेगी। अगर तेल ठंडा होता है ना तो पूड़ी क्या होती है, फूलती तो बिल्कुल नहीं है और वो कड़क हो जाती है। तो तेल आप अच्छा गर्म करें, उसके बाद ही पूड़ी डालें। तो ये वाली पहली पूड़ी थी, अच्छे से फूल गई है। तो फिर से एक और पूड़ी फ्राई कर लेते हैं। एक एक पूड़ी करके हम चाहे तो फ्राई करेंगे, क्योंकि इन्हें बिल्कुल भी समय नहीं लगता है और हर पूड़ी फूलेगी आपकी। नॉर्मल पूड़ी की तरह ही ये फ्राई होंगे। ये देखिए, खाने में ये कचौड़ी जैसे लगते हैं, बहुत ही टेस्टी इनका स्वाद आता है। तो सारी पूड़ी आपको इस तरह से फ्राई कर लेनी है, हर एक पूड़ी आपकी फूलेगी। तो पूड़ियाँ देखिए दिखने में बहुत अच्छी लग रही हैं, प्लस इनका कलर बहुत अच्छा आया है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आपको आज की ये मसाला पूड़ी की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ। और ये देखिए, ये पूरी तरह से सॉफ्ट है, खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।